कनल कोट्याल साब जब गंगोत्री में प्रिंशिपल आई थे तो उन्होंने यहां पे गाउं गाउं में जाना भी सुरू किया कही लोग आये कनल साब के पास कि कनल साब हमारे लड़के को जौब दे दू, नौकरी दे दू कनल साब यह सोचा कि लड़का जब सब चीज में फिट है तो तैयारी क्यों नहीं कर पा रहा उसके लिए क्या के उन्होंने कि सभी गाउं के जितने भी बच्चे थे उनको एक जगोपे एक दित करके और उनको आर्मी रिटार परसन से टैनिंग दिलाना शुरू किया यूथ फॉंडेशन दो हजार तेरह अप्रेल के महने से सुरू हुआ था हमारे पहली बार में 32 बच्चे थे और 32 बच्चों में 28 बच्चों ने आर्मी जएन की उससे लगा कि ये एक सैक्सर्पन मोडल है और इसे जो उत्राखंड के बच्चों को जो एक मार्क दस्तन होना इसके लिए बहुत ज्यादा सही है उसके बाद फिर जगो जगों पे हमारे जो बच्चों को प्रस्ट्रिक्शन दिया जा रहा है दो हजार तेरह से लेके आज तक हमारे दस अजार बच्चों ने इनन आर्मी को ज्एन कर दिया है भरती से तीन-चार मैने पहले हम गाउं के रिमोर्ड इलागे में जाके जहांके बच्चे जो कि आर्मी में जाने के लिए जो मेडिकल होता है वो चक करके उन बच्चों को हम कैम में बुलाते हैं और कैम में उससे हम तीन और चार मैने के ट्रेनिंग देते हैं कि मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप कम से कम जितना भी यूथ फॉन्डेशन को डॉन्ड़ोट करोगे उससे हम जितने बच्चों को टैनिंग देगे उसमें तो एक बढ़ोतरी होगी और जहां पे सौ बच्चों को टैनिंग देशते हैं आपे हम मैक्सिमूम बच्चों को टैनिंग देंगे और भारत को एक सच्छा सेनिक दीने में आपका योगदान होगा